साथ्यमाद धन्यवाद आने के लिए करनी में और बहुत-बहुत मुभाराबाद आपको माशिवरात्री आज अरविंद केजरिवाल जी मुख्यमंत्री दिल्ली आप लोगे बीच में आया हाद माशिवरात्री केजरिवाल जी ने रोगतक में मनाई है और सबको माशिवरात्री की आमाद्मी पार्टी की तरफ से सुख कामनाई भी है भाईचारा कावड लेके आमाद्मी पार्टी के लोग लेके आए और इस भाईचारा कावड का मक्सद ही ये था कि हर्याना के अंदर भाईचारा कायब हो जो इन पार्टियों दवारा, CVI दोरा बिगार दिया गया है। हरियाना के लोगों की खुशाली के तो यह 10 दिन की अमारी यात्रा थी करीब 600 किलो में इस सियात्रा की तोरान अमालालग जगेंसे आए हैं और पूरे अरियाना में इस यात्रा को बहुत बाहरी समर्थन बिला है आप लोगों बाद अन्यवाद आप लोगों बागे बिला रहा है और जिस तरह कि हमारे साथ पाणी पत के अंदर जो गढ़ना हुई है ऐसा मुझे लगता कभी किसी के साथ नहीं हुआ हुआ क्योंकि पहले हम शिवभगते कावडी दे गंगा जल उठावे लेका आए थे और हमारा मक्सदा कि गंगा जल इन मंत्रियों को मुख्या मंत्री को दें ताकि इनों ने जो अपने दो जार चोदा वे अंदर वादे किये थे जो इनोंने स्कूलों के लिए वादे किये थे जो कि याद दिलाने के लिए हम विंगा लेक्ट करें लेगा है कि इंगो सब को बैट करें के लिए इंग कुछ अड़िया है हम जब लेने के लिए तो इनके मंत्री अनिल्विल साब ने का कि आप आधरी पार्टी वड़े वही दुख मरें की उसके बाद इनके और मंत्री ने ब्यान दिया और पाणिपट की जो गठना उए पानि पत के अंदर गाडियों इकलाशी लेगी बत्तमीजी कीगी चापी छिन लेगी और जब वहाद दूसरे और कावडी आएगे सारे साथी आगे और पबलिक आगी तो उन्होंने माफ्रू मागी तो हमें यह समझ में नहीं आया कि क्यों इस तरह से विवार किया गया और जब हमने पुलिस अखमान है गंगाजल का अखमान है जो यह पार्टी हिंदू हिंदू करती है तो मुझे लगता है और इस तरह का विवार किया रहा है तो आज माने मिया मुख्या मंत्री जी अरविंद केज्रिवाल जी इस बहाइचारा का यात्रहा समापन करने के लिए और आप लोगों से बात्चीत भी करेंगे आप लोगों से मिलना भी क्योंकि पहले भी मिले थे तो आप लोगों से मिले मिले अरविंद के दिवात थी है आज महाश्य ड्रक्तरी के सभी को बहुत बहुत बढ़ाई है आज मैं जल चड़ाने के लिए आया हूं और हमारे भाई नभी जैनित और है सारे और साथी कावड लेके जल लेके यहां पे आये हैं उनके साथ अभी हम लोगों ने जल चड़ाया शेव जी पे और अच्छी बात ये है कि कावड की काफी मान देता है मेरे को याद है जब मैं छोटा था मेरे दादा जी मेरे चाचा जी और उसके बाद मेरे चाचा जी के बच्चे हर साथ कावड लाया करते थे मैं तो नहीं लाया लेकिन फिर जल चड़ाने के लिए हम सारे जाया करते थे अक्सर देखा गया है कि डोप जब कावड लेके आते हैं, सबकी अपनी माननेता होती है, इच्छा होती है, सब भुवान से कुछ ना कुछ मांते हैं, कि जी मैं कावड लेके आऊँगा, मेरे परिवार में ये दुख है, ये कर देना, ठीक कर देना, ऐसे कर देना. ये जो नवीन जैहिं जी और सभी साथी कावड लेके आए है, इनकी भी कुछ ना कुछ माननेता थी, लेकिन ये अपने लिए नहीं मांग रहे थे, ये हर्याना में भाइचारा हो, सभी जातियों के बीच में भाइचारा हो, हर्याना की प्रत्ति हो, हर्याना का विकास हो इसके मन्नत वांग के कावड लेके आए हैं मैं भॉगवान से प्राइचना करता हूँ, बोले महराजसे प्राइचना करता हूँ कि ये इछा ज्रूर पूरियो हर्याना में चार साल पेहले सरकार करें गी हर्याना के छे मैने बाद हम आरे चार मैने बाद हर्याना आज दोनों को अगर कंपेर करें तो दिल्ली के विकास की कहानी आज पूरी दुनिया में गाई जा रही है जबकि दिल्ली में तो पून रज्य भी नहीं था मैं आधिराज्य का चोथाई मुख्य मंत्री मूँ कितनी अर्चे ने अड़ाई इनोंने कितनी अर्चे ने अड़ाई कि केज्रीवार काम न कर दाए उसके बावजूत भी हमने कितना काम कर दिया खास तोर से शिक्षा, स्वास, बिजली, पानी इन चार क्षित्रों में तो इतना कांट हुआ है कि पूरे डेश के अंदर उसकी चर्चे हो लिए स्कूल कितने अच्छे कर दिये, सरकारी स्कूलों का काया पॉलट हो गया प्राइबेट स्कूलों से फीस वापस करवाई है, फीस बढ़ने नहीं दी लेकिन फेर भी कुछ प्राइबेट स्कूलों थे जिन्होंने सरकारी आदेश का लंदन करके फीस बढ़ाई, उनसे फीस वापस करवाई है बच्चों के पेरेंट्स के अकांट में भारत के इतियास में पहली बारु आओगा कि प्राइबेट स्कूलों ने फीस वापस करी है, मुखलना क्लेलिक बन रहे हैं दिल्ली में, अस्पतानों में दवाहिया मुफ्त हो गई, कई-कई लाख रुपई के ऑबरेशन फ्री में होते हैं दिल्ली में, और गरीबों के भ पिजली सबसे सस्ती हो गई पूरे देश में दिल्ली के अंदर, पानी मुफ्त हो गया, गली-गली में पानी कहुच रहा है, मेरे को यह जान के अश्यर होता है कि जब दिल्ली के अंदर इतना विकास हो गया, उस हर्याना के बाद सरकार मली थी, मैं हर्याना के लोगों से प अस्पताल अच्छे हुए, ने हुए, बिजली आने लगी, 24 घंडे, ने आने लगी, बिजली सस्ती हुई बतारे नहीं और महंगी होई, पानी आता है, ने आता, किस खेतर के अंदर विकास हुआ, कहां विकास हुआ, तो ये बड़ा दुख होता है कि साथ साथ सरकार बली थी और हमने इतना दिल्ली के अंदर, दिल्ली की विकास की कहानी, आपको जानके अच्छर होगा, विदेशों से कौफी अन्नान सावब, जो यूमन के सेक्रेटरी जनरल हैं, वो छे बड़े-बड़े लोगों की, स्वीडन की, नॉर्वे के पूर प्रधान मंतरी, ऐसे छे मैंना चाहता हूं भई, हम तो राजनीती करने तो आए ने, राजनीती हमको आती भी नहीं है, हम तो आम लोग है, आम आदमी है, और देश का विकास हो इसी में हमारी इच्छा है, खटर साब को, या तो भाजबावादों को खटर साब को करना नहीं आ रहा, और या उनकी न प्राइवेट स्कूलों की कैसे फीस वापत कराते हैं बिजली कैसे सस्ती करते हैं, मुखल्लक लिनिक कैसे बनाते हैं पैसा कहा से आएगा, बजट कहा से आएगा हम उनको सब कुछ सिखाने को त्यार है, मेरी उनसे निवेदन है कि हमसे सीख के अबी भी एक साल बाग यह कर करने की और अगर नियत नहीं है करने की तो फिर जनता अगली पार आमादमी पार्टी को गोट दे तो जैसे दिल्ली में इतने अच्छे-च्छे काम हुए ऐसे फिर हर्याना में भी सारे स्कूल भी ठीक करेंगे लोगों के साथ मिलके अस्पताल भी ठीक करेंगे सब कुछ ठी कि कल शाहिद एक पुलीस के सब इंस्पेक्टर की मौत हो गई है ड्यूटी के ऊपर मैं भगवान से प्राटता करता हूं कि आत्मा को शांती दे उनके घरवानों को अगिस सदमे से वो प्रदाश्ट करने की शक्ती दे मुझे ये भी पताया गया कि अंबाला के अंजर एक स सेनिक शहीद हो गया है मैं वहां भी जाओंगा बालांस के परिवार वालों से मिलने के लिए दिल्ली में हम लोगों ने एक योजना बनाई है जिसके तहत अगर कोई भी पुलीस का व्यक्ति या कोई भी सेनिक दिल्ली का रहने वाला जोड़ है वो अगर ड्यूटी पे या अपरेशन के दूरां शहीद होता है तो उसके परिवार को सरकार एक करोर रूपए की सम्मान राशी देती है वैसे तो ऐसा व्यक्ति जिसने देश के लिए अपनी जान गबादी उसके जान की कीमत नहीं लगाए जा सकती एक करोर रूपए कुछ भी नहीं है लेकिन कम से कम कि मैं परिवार को लगता है बिदेश हमारे सात खड़ा है, लोग निटे। हमारे से खड़ी है, सरकार हमारे सात खड़ी है, समारे सात खटा है। इस महारना से एक करोब रुपए की संवान राशी देते हैं। मैं हल्याना सरकार से भी अपीर करता हूं कि उन दोनों के परिवारों को इस कीम लागू की आधा राज्य था जब से हमारी सरकार बनी मोदी जी ने एक एक करके मेरी सारी पावर चीने जैसे दिल्ली में एक एंटी करप्शन ब्रांच होती थी सीधे मुख्यमंत्री को रिपोट किया रिके थी आपको याद है जब उनन्चास दिन की सरकार बनी थी पूरे डिल्ली के अंदर एक खौस था उनन्चास दिन में बत्तिस ओसर हमने जेल बेज दिये रहे पूरे डिल्ली के अंदर भष्टाचार कम नहीं कहूंगा मैं भष्ट जितनी सर्विसेज के मामले हैं ट्रांसफर पोस्टिंग है अफसरों की करमचारियों की उनको सस्पेंड करने की पावर डिसिप्टरी अक्षिन की पावर वो सारी मोधी सरकार में हमसे चीनली ऑर्डर पास करके इस तरह से एक एक ऑर्डर पास करके जो पावर शीला दिख् कारे काम होएं क्योंकि नियत साफ है कि इस तो बहुत सोचता हूं जी और बहुत लोगों से पूछता हूं काम क्या किया काम के नाम पर तो जैसे आप ही लोगों से पूछू काम कुछ याद आता है बीजेपी के कोई कटर समर्थक अगर आपको मिल जाए जो जिनको उन भक्त कहते हैं भक्त भी अगर आपको मिल जाए उससे पूछो भी क्या काम किया चार साल में वो भी गिना नहीं सकता जाटों को नांचे से लड़ा दो, मुसमानों को हिंगों से लड़ा दो, खायें के नाम पर मरवा दो, देश बक्ति के नाम पर मरवा दो, चारो तरफ खौफ, डर का महौल है। इतनी रेड हो रही है रेड राज होना पूरा वैपारिंट करेक्स इनक्स होले जमर जी किसी को उरा ले खुछा जाना लेते हैं। जैसे मैं आपको एक छोटा सा उधारंदू, ये एक करोड रुपे वाली जो फाइल है, शहीदों को एक करोड रुपे देने वाली, जब हमारी सरकार आई, हमने इसको लागू कर दिया, छे मईने लागू किया, छे मईने में में मिर को याद आ रहा है, साथ या आठ शहीदों परिवार के अंदर का मामला हम सुर्ट डालेंगे देश महनमी हैं कि अगर नहीं है तो आपकी नजर्में कौन पर धानमाम्ती हो सकता है है जो पिर स्वानेश इस तरह के लिकास के ओप ले जाये इस वहां है वह तो जनता तैकरेगी जोबी उबाइब यह अगया तरह कौन है कि यह पूर्द बंदन के है जो भार्टा करने गीपोल हर परिवार के कही बार बरतन बजों को सिलटा लेगा पर आप लोगों पर उस भी खेरा ने कहा है कि कीजरिवाल और बगवत बान आपने मेज़िटी आप जो माफी मांगी आपने उसमें स्टेंड क्लियर है स्टेंड तो क्लियर कर दिया जो माफी मांगी थी वो स्टेंड ही था अभी तक उनका स्टीफा एकसेप्ट नहीं हुआ है अभी पेंडिंग है तो जब भी उसके निरने होगा उस पर जल्दी जाएंगी सितंबर अक्टूबर का प्लान है सब्सक्राइब तरसरी मोदी के खिलाब सारा मिपकh सिट कर्ठा हुआ क्या उसमें छानिन होगे तूकि पासibenों दिये तो पिए मेरेको किछी भी मैं गटवंदन की राजनीती भ्लानी राजनीती मेरे डे यही सोचते हैं कि हम जनता के लिए और क्या काम कर सकते हैं जो पिछले तीन साल में मेरा सरकार चलाने का अनुभव है मैं कई बार यह सोचता हूं कि अगर हम लोगों ने तीन साल के अंदर इतनी कठिनाईयों के बावजूद इतने काम कर दिये तो यह पार्टियां 70-70 साल में क्यों नहीं कर पाई इसका फ्रैक्शन भी नहीं कर पाई मध्यपरदेश में 15 साल से भाजपा की सरकार हैं हर्याना में 4 साल से है गुजरात में तुमें 20-25 साल हो गए इनको वहाँ पे स्कूल ठीक हुए है अस्पतार ठीक हुए है 20-25-25 साल त तो आप अपने बच्चे की क्लास लाइफ देख सकते हो कि मेरे बच्चे की क्लास में अभी क्या चल रहा है इससे जो है एजुकेशन का स्टैंडर्ड बहुत बढ़ेगा और तीसरा एक अभी हम स्कीम बनाई है कि जितनी भी सरकारी जितने भी लोगों को सरकार में काम कराने पड़ते हैं अरिशोद देनी पड़ती है मेरे बच्चे एक फोन नमंबर मिल जाएगा दिल्ली के लोगों को बस एक ही फोन नमबर आपको दिल्ली सरकार से पूचेंगे हम् बजे फ्री हो आप को जी मैं रात को ऐठ वजे फ्री हूं मैं तो लेट आता हूं में दफ्तर से रात को आठ वजे दिल्स्कार से कोई आदमी आपके घर आएगा और अपनी मशीन लेके आएगा फोटो कॉपींग एक स्कैनिग मशीन लेकि आएगा और एक वो बायमेट्रिक मशीन लेकि आएगा आपका वहीं पे सारे कागजों की स्कैनिंग कर लेगा आपको सारे कागज वापस कर देगा एक रसीब देगा एक अफते के अंदर आपका सर्टिफिकेट या लाइसंस आपके घर पोस्क से पहुंच हुछ कि भूस पहुद कर सब्सक्राइब टीफिक होने कि चुरूरत नहीं लाइन में लगने की जुरूरत नहीं आपके घर आके सरकार आपके काम कर्पी जाएयगा क्याक वार कर कि सौ to talks say we see we спас your इसमें जी एक है 100 सेवा इंगम सेटिवीगेट इस किसम के करे सारे साथ समस्टर में 21 किसम के बंग वह सारे के सारे इस इसमें यह फिर आपक्र रंडर्श क है आपको गाड़ी की और शौड़िक करानी है आपको कई इस सारे सारे इस सेवां सो बंद करते करते आखिर निटेटार के अंडर लाने का विचार भी ऊसे तरह सी राशन की दुकाने यह मैंने हमयशा यह मानना है कि दोनों रज्जों के साथ नयाएं हो न्याए कौन करेगा न्याए सुप्रीम कोड करेगा सुप्रीम कोड का जो भी आदेश है वो लागू होगा अभी तक इन सारी पार्टियों ने के मड्यक पर के अधी करें हम राजनीटी नहीं करना चाथे हैं अभी जब ॉपंजाब के चुनाओ में कैप्टन अम्रिंदर ने मैनिफेस्टों जाड़ी करा था उस मैनिफेस्टों में लिखाओ fighter S.Y.L. का पानी बिल्कुल निदेंगे अरियाना को और इसको कौन करके आया था कौन करके आया था सुर्जेवारा और यहां किया वो कुछ और बोलते हैं तो दो ही तरीके इसको सौल करने के आया तो भाईचारे से कर लो और या कोट से कर लो और तो कोई तीसरा तरीका निया तो भाइचारे से करते तो यहां इनकी बीजेपी की सरकार थी, वहां अकाली बीजेपी की सरकार थी, केंद्रे में बीजेपी की सरकार थी, एक ताइम ऐसा भी था जहां तीनों जगे कॉंग्रेस की सरकार थी, तो क्यों नहीं करा इन्होंने तो इनका मकसद भाइचारे से समाधान करना नहीं है इस मुद्धे को जीवित रखना है अपनी गंदी राजनीती के लिए सप्रीं कोट करेगा जी नहीं? नियाए तो सुप्रीम कोट ही करता इस देश के अंदर कोट ही करता है। मेरे को निगाव रहा हुगा। किस सुप्रीम कोट है। यह बड़े दुख्की बाद है कि सुप्रीम कोट की भी बात नहीं सुनना चाहिए। आप मेरे से मुद्द्धे पूछो स्कूल काइसे ठीक करोगे ऐस्पताल काइसे ठीक करोगे सब मैं आपको आपको पर जंताे करूप पूलिस किसकी है अम सामात्मी की किस सर्कार की कि है पूलिस तो नहीं कि है तो पूलिस ने वहां रोक کے बत्मीजी करी गाड़ी की चाबी छहीं ली वो सब किया इध़ों । चाहें किसी भी पर्टी का? वह कावड़िया वह ओखुरेसी नी होता वही होता है और शिवर निली के सारे के साघ शिवर कावड के शिवर दिली सरकार द्वारा और यह नहीं देखतें, सचिंद landlord जो कावड ह्या जहीं? हमारे लिए वो हूजा के योग्य है भक्ती के योग्य है जो आदमी इतनी दूर से मेहनत करके और अपने शरीर को तकलीव दे के कावड ला रहा है कावडियों का सेवा करने सिखाई है, मेरे परिवार ने, मेरे बादा जी ने, हमारे परिवार ने कावडियों की सेवा करने सिखाई है, कावडियों के काम के अंदर जो भी बादा पहुंचायता है, उसको पाप लगता है, लेकिन हमने उनको माफ किया, अखाली दल के नेटा म अब वो गया काफिया